तो आपने देखा होगा कि बिहार की सरकार इस प्रकार का एंबुलेंस चलवाती है। अब आगे की खबर सुनिए कि इन्हीं एम्बुलेंसों को चलाने के लिए 1600 करोड़ का ठेका बिहार की सरकार एक कंपनी को देती है। और अब वो कंपनी किसकी है? तो वह कंपनी नीतीश कुमार की पार्टी के एक सांसद के बेटे की है। अब उस कंपनी पर तमाम प्रकार के आरोप हैं कि उन्होंने अनियमितता बरती है, लेकिन इन तमाम चीजों को नजरअंदाज करके यहां तक कि कहा गया है रिपोर्ट में कि पटना की हाई कोर्ट ने कहा था, टिप्पणी की थी कि आप नवीकरण कीजिए इस पूरे के पूरे टेंडर का, आप इस पूरे के पूरे जो ठेका को दिया गया है इसका। लेकिन बिहार की सरकार ने इन तमाम चीजों को नजरअंदाज करके और नियम को बदलकर जो जेडीयू के सांसद हैं उनके बेटे की कंपनी को 1600 करोड़ का ठेका दे दिया। तेजस्वी यादव आज स्वास्थ्य मंत्री हैं और तेजस्वी के पहले मंगल पांडे थे। अब गौर कीजिएगा, आरजेडी के तीन विधायकों ने इसको लेकर पत्र लिखा था मंगल पांडे को, लेकिन जब तेजस्वी स्वास्थ्य मंत्री बनते हैं तो उन तमाम आरजेडी के विधायकों को चुप करा दिया जाता है या वे खुद से चुप हो जाते हैं, क्योंकि अब तो उनकी पार्टी के सबसे प्रमुख नेता स्वास्थ्य मंत्री हैं। और अब इस बात को लेकर टिप्पणी हो रही है कि अंदाजा लगाइए 1600 करोड़ का ठेका क्यों आखिरकार उसी कंपनी को दिया गया। तेजस्वी के विधायकों को जब उस वक्त पर गलत लगा तो अब तेजस्वी का मुंह बंद कैसे हो गया। आगे आपको सब कुछ बताएंगे, पूरी कहानी आपको सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले हमारा परिचय। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो तैयारी अड्डा के द्वारा प्रायोजित है। अगर आप SSC, CGL, UPSC prelims, Bihar PSC, Bihar police SI जैसे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी मदद करने के लिए तैयारी अड्डा आ चुका है, जो आपके लिए लाया है ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, वह भी मात्र एक सौ पचास रुपये में। आप इनका ऐप तैयारी अड्डा प्ले स्टोर पर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं या फिर वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। स्क्रीन पर आपको जानकारी दिख रही होगी, साथ ही एक क्यूआर कोड भी दिख रहा होगा जिसे स्कैन करके आप सीधे इनके वेबसाइट पर चले जाएंगे। एग्जाम पहले अटेम्प्ट में अगर निकालना है तो अभी जाइए और तैयारी अड्डा को अपनाइए। जनता जंक्शन के दर्शकों के लिए प्रोमो कोड जनता 2023 के तहत स्पेशल छूट भी मिलेगी। अब वापस आते हैं हम अपने खबर पर।
सबसे पहले अगर कहानी के बारे में आपको थोड़ी सी बताएं तो 2022 के बताया गया है कि 2022 में जब मंगल पांडे स्वास्थ्य मंत्री थे बीजेपी के, तब आरजेडी के तीन विधायकों ने पत्र लिखा। पत्र 1600 करोड़ के ठेके से जुड़ा हुआ था। अब सरकार बदल गई, तेजस्वी यादव सत्ता में आ गए, ये स्वास्थ्य मंत्री बन गए और इसके बाद जहानाबाद के जेडीयू के सांसद हैं, आप यहां पर तस्वीर देखिए, चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी, और इनके बेटे की कंपनी को ठेका मिला। अब 1600 करोड़ के ठेके का मामला कोर्ट में पहुंचा था। पटना हाई कोर्ट ने कहा था कि आप इस मामले को, जो पूरा का पूरा 1600 करोड़ का ठेका है, इसका नवीकरण कीजिए, मतलब कि ठेके में गड़बड़ी हुई है तो उसको देखिए, ठीक कीजिए। और इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि नीतीश कुमार की सरकार ने नियम बदलकर अपने सांसद के बेटे की कंपनी को 1600 करोड़ का ठेका दिलवा दिया, या फिर देने के लिए नियम तक को बदला गया। जो आरोप लगा था उन आरोपों की अवहेलना कर दी गई, उसको नजरअंदाज कर दिया गया, उसको हटा दिया गया, किनारे कर दिया गया और इन तमाम चीजों को अलग रखकर उनकी कंपनी को 1600 करोड़ का ठेका दिया गया। बीबीसी ने भी इसके संबंध में एक रिपोर्ट प्रकाशित किया है, इंडियन एक्सप्रेस ने रिपोर्ट प्रकाशित किया है और इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी रिपोर्ट में आरजेडी के तीन विधायकों के बारे में कहा है कि उन्होंने उस वक्त के तत्कालीन स्वास्थ्य मंत्री को पत्र लिखा था, लेकिन जब उनके नेता तेजस्वी स्वास्थ्य मंत्री बनते हैं तो उसके बाद वो तमाम लोग चुप हो जाते हैं और पूरा का पूरा मामला 1600 करोड़ का है। अब हम तो कहेंगे कि 1600 करोड़ में से अब कितना करोड़ किसका हिस्सा गया, इन तमाम चीजों की वाकई में अगर इस पर सवाल उठ रहा है तो जांच होनी चाहिए। जांच होनी चाहिए कि नियम को बदलकर किसी सांसद के बेटे की कंपनी को आखिरकार 1600 करोड़ का टेंडर क्यों दिया गया, कैसे दिया गया, और अगर टेंडर दिया गया तो इसके बाद वो कंपनी जब नियम को पूरा नहीं करती थी, पटना हाई कोर्ट ने टिप्पणी की और कहा कि आप नवीकरण कीजिए, तो कोर्ट तक को नजरअंदाज Bihar की सरकार ने क्यों कर दिया। फिलहाल पूरा का पूरा मामला जो एंबुलेंस चलता है Bihar सरकार की तरफ से, उन्हीं एम्बुलेंसों को चलाने के लिए 1600 करोड़ का ठेका दिया गया है। अब ठेका दिया जा चुका है, अब आगे इस पर और क्या कुछ होता है, सब कुछ देखने का विषय होगा। लेकिन फिलहाल 1600 करोड़ रुपए के ठेके को लेकर आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। अब जाते जाते सबसे पहले आपको उस कंपनी का नाम बता देते हैं जिसको ठेका मिला है, जिसमें जेडीयू सांसद के बेटे उसमें निदेशक है, उनमें उनका शेयर है। तो उस कंपनी का नाम है पशुपतिनाथ डिस्ट्रीब्यूटर्स प्राइवेट लिमिटेड और शॉर्ट फॉर्म में उसको कहते हैं पीडीपीएल। अब आगे की तमाम खबरों पर हमारी नजर बनी हुई है, जो कुछ भी नया अपडेट आएगा आप तक पहुंचाएंगे। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।